हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि गर्मियों में पशुओं को मिनरल मिक्सर पाउडर खिलाना सही है या नहीं, फ़ायदा देगा या नहीं। बहुत इस तरह कमेंट्स आते हैं कि सर गर्मियों में हम पशुओं को मिनरल मिक्सर पाउडर दे सकते हैं क्या, कहीं हमारे पशु में ये गर्मी तो नहीं करता है। तो आज की वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि मिनरल मिक्सर यदि आप दें या नहीं दें, या कौन से पशुओं को दें, पूरी तरह से बताया जाएगा। जो इस चैनल पर अभी नए आए हैं या पहली बार आप इस चैनल से जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं, क्योंकि इस चैनल पर भी आपको शॉर्ट में सही सटीक जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। यदि देखो आप गर्मी का मौसम आ रहा है तो पशुओं में गर्मी के मौसम में भी पशु में क्या हो जाती है, इम्यूनिटी कम हो जाती है, पशु स्ट्रेस में चला जाता है, तनाव में आ जाता है, दुधारू पशुओं का दूध कम हो जाता है। रही बात आपके पशुओं में हीट स्ट्रोक की या हीट स्ट्रेस की शिकायत देखने को मिलती है, तो इस तरह की यदि स्थिति है पशुओं में। रही बात यदि आपके पशुओं में पर्याप्त मात्रा में विटामिन्स मिनरल्स नहीं मिल पाते हैं गर्मियों में, गर्मियों में क्या है कि जो चारा है वो कम मिलता है, हरा चारा बहुत कम मात्रा में उपलब्ध होता है, तो उसमें मिनरल्स की डेफिशिएंसी पशुओं में देखने को मिलती है। तो यदि आप अपने पशुओं को यदि गर्मियों में यदि जो मिनरल्स देना चाहते हैं तो पशुओं के लिए बहुत ही अच्छा है, सबसे अच्छा रिजल्ट देगा, किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं करेगा। आप अपने पशुओं को गर्मियों में अच्छा मिनरल मिक्सर पाउडर खिलाएं, कोई सा भी हो, किसी भी कंपनी का हो, ऐसा नहीं है कि मैं आपको एक स्पेसिफिक कंपनी बताऊं, कोई सी भी हो, अच्छे ब्रांड का होना चाहिए, वह मिनरल मिक्सर आप अपने पशुओं को दें। उसकी डोज आप 50 ग्राम से लेकर के 100 ग्राम पर डे के हिसाब से कंटिन्यूटी देते रहें। चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट है, नॉन प्रेग्नेंट है, छोटा है, बड़ा है, सभी तरह के पशु में दे सकते हैं। मीडियम साइज में पशु में आप 20 ग्राम का प्रयोग कर सकते हैं। रही बात जो मिनरल मिक्सर पाउडर आता है, आपके पशु में कोई गर्मी नहीं करता, आपके पशु को कंट्रोल करने का काम करता है। रही बात आपके पशुओं को जो अन्य बीमारियां हैं उनसे बचाता है, इम्यूनिटी बढ़ाता है, दूध बढ़ाने में सहायक होता है, इनफर्टिलिटी बांझपन से बचाता है, आपके पशु में हीट में लाने का काम करता है। जो पशु बार बार रिपीट हो रहे हैं उनको भी आपके पशु में कंसेप्शन रेट बढ़ाता है। तो इसके लिए आप अच्छा मिनरल मिक्सर आप अपने पशुओं को दें। वैसे आप एरिया स्पेसिफिक मिनरल मिक्सर भी आप अपने पशु में प्रयोग कर सकते हैं। जिस प्रकार से आपको एक उदाहरण के तौर पर बताऊं तो, हालांकि ये जरूरी नहीं कि आपको मिले ना मिले, अदर कंपनी में भी जिस प्रकार से केरस का आता है, एक ग्लाइसिन चिलेटेड समृद्धि गोल्ड आता है, जो कि एरिया स्पेसिफिक है, जो राजस्थान के लिए अलग है, पंजाब के लिए अलग है, हरियाणा के लिए अलग है, उत्तर प्रदेश के लिए अलग है। तो इस तरह के जो पाउडर आते हैं वह ज़्यादा बेनिफिट आपके पशु में देते हैं, क्योंकि जिस क्षेत्र में जिस एलिमेंट्स की कमी होती है उसकी यदि पूर्ति हो जाएगी तो आपके पशु में ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो मैंने बता दिया, आप अपने पशुओं को अच्छा मिनरल मिक्सर देते रहें, किसी भी तरह का कोई भी साइड इफेक्ट पशु में देखने को नहीं मिलेगा। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक या वेटरनरी असिस्टेंट हैं उनके साथ आप शेयर करें। इसी तरह की आपको इस चैनल पर ऐसी ही वीडियो शॉर्ट में मिलती रहेंगी। थैंक्स, धन्यवाद।